साथियों, मंच पे जो पीछे लोग खड़े हैं, मैं फिर से आग्रह करूंगा कि मंच से नीचे उतर जाएं, क्योंकि पीछे हमारा जब Congress का नाम ही नहीं दिखेगा तो क्या फायदा होगा। चलिए आप लोग आगे आ जाइए, छाया में अच्छा रहेगा। आपके लिए खास छाया का इंतजाम किया है, आइए आगे। नमस्कार साथियों, आज ये एक विशेष कार्यक्रम हमारे वरिष्ठ नेता और महासचिव मुकुल वासनिक जी, हमारे हरियाणा के पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी, हरियाणा के पीसीसी प्रेसिडेंट उदय भान जी, महासचिव प्रभारी कर्नाटका हमारे रणदीप सिंह सुरजेवाला जी, कैप्टन अजय यादव जी, किरण चौधरी जी और आपके सामने मंच पर जो शख्सियत बैठे हैं वो आप उनसे परिचित हैं, चौधरी वीरेंद्र जी और हेमलता जी, आप सबका स्वागत है। प्रेमलता जी, आपका स्वागत है। कार्यक्रम को आगे बढ़ाते हुए अब चौधरी वीरेंद्र जी का तो मैं परिचय दूं तो ये मेरे लिए अच्छी बात नहीं होगी, उनको सब जानते हैं, पूरा देश जानता है। और सर छोटू राम कोई 20वीं शताब्दी के बहुत बड़े किसान नेता तो थे ही, लेकिन आज 21वीं शताब्दी में भी उनके चर्चे और उनके किस्से सुन के हम सब बड़े हुए हैं। आज भी उन्हीं के चर्चे चलते हैं। पूरे हिंदुस्तान में सर छोटू राम के नाम से सब वाकिफ हैं। मैं कार्यक्रम को आगे बढ़ाते हुए मुकुल वासनिक जी और पीसीसी अध्यक्ष उदय भान जी से आग्रह करूंगा कि वे चौधरी वीरेंद्र सिंह जी का स्वागत करें। फटका देना,
हुड्डा जी का बना लो।
आप फटके दे दीजिए हुड्डा जी को भी।
ए पीछे से हट जाइए भाई, आप लोग सब पीछे से हट जाइए आप लोग तो।
जो कैमरास के आगे कोई खड़े मत रहिए, बैठ जाइए।
नहीं बात कर रहे हैं अभी उनको। वहीं से उनके हाथ को दे दो भाई, वो लोग दे देंगे।
सबको फटके दे दीजिए।
एक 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 हुड्डा जी को दे दीजिए।
अभी नहीं, किसी और से नहीं बोला।
राजीव जी के साथी हैं, सर छोटू राम के नाती हैं, चौधरी वीरेंद्र सिंह जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद। राजीव जी के साथी हैं, राम के नाती हैं, चौधरी वीरेंद्र सिंह जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद।
मुकुल वासनिक जी से मैं आग्रह करूंगा कि वो यहां आएं और अपने विचार रखें। और अब प्रेमलता जी का हम लोग Congress परिवार में स्वागत करते हैं। एक्स एमएलए भी हैं और सब जानते हैं उन्हें, जानी मानी चेहरा है। मैं उदय भान जी से, मुकुल वासनिक जी से, हुड्डा साहब से, रणदीप सुरजेवाला जी से आग्रह करूंगा कि उनका औपचारिक स्वागत करें। आइए।
हरियाणा प्रदेश Congress कमेटी के सम्मानित अध्यक्ष उदय भान जी, जिनका आज यहाँ पर भारतीय राष्ट्रीय Congress में प्रवेश हो रहा है, वे चौधरी बीरेंद्र सिंह साहब, हरियाणा के पूर्व मुख्यमंत्री और Congress के वरिष्ठ नेता भूपिंदर सिंह हुड्डा जी, अखिल भारतीय Congress कमेटी की सचिव कुमारी सेलजा जी, अखिल भारतीय Congress कमेटी के महामंत्री रणदीप सुरजेवाला जी, किरण चौधरी जी, कैप्टन अजय सिंह यादव जी, प्रेमलता जी, राजेंद्र कौर भट्टल जी, नासिर हुसैन साहब, पवन खेड़ा जी और यहाँ पर उपस्थित सभी Congress के सम्मानित नेतागण और यहाँ चौधरी बीरेंद्र सिंह जी के साथ आज जो यहाँ पर Congress में प्रवेश कर रहे हैं वे सभी सम्मानित भाइयों, बहनों और नौजवान साथियों, चौधरी बीरेंद्र सिंह जी तो अनेकों वर्षों तक के हमारा ही एक हिस्सा रहे। कुछ समय के लिए कहीं और जरूर चले गए, लेकिन मैं नहीं समझता हूं कि एक पल के लिए चौधरी साहब कभी Congress से अलग हो पाए हो और कभी हमने भी नहीं माना कि चौधरी बीरेंद्र सिंह जी हमारे से कहीं दूर चले गए। आज उनका यहां पर Congress में प्रवेश करने के लिए Congress अध्यक्ष माननीय mallikarjun kharge साहब उपस्थित रहने वाले थे, लेकिन किसी कारणवश उन्हें अचानक कर्नाटक जाना पड़ा और इसलिए वो यहां पर नहीं आ पाए। जो चुनौतियां आज मुल्क के सामने है, हमारे संविधान के सामने है, हमारे लोकतंत्र के सामने है, वो सारी स्थिति को जानकर चौधरी बीरेंद्र सिंह जी ने फिर एक बार तय किया कि Congress के तिरंगे के नीचे आना होगा, मिलकर काम करना होगा। सोनिया गांधी जी, राहुल गांधी जी, खड़गे साहब के साथ मिलकर यहां पर राष्ट्रीय स्तर पर Congress को मजबूत करने के लिए अपना योगदान देना होगा। और हरियाणा में भी जहां पर पिछले कुछ सालों से पूरी तरह से अराजकता का माहौल बना है, वहां पर फिर एक बार Congress को कैसा हम सशक्त बना सकते हैं, मजबूत बना सकते हैं और Congress की हुकूमत कैसे हम हरियाणा में ला सकते हैं, उसमें अपना योगदान देने के लिए चौधरी बीरेंद्र सिंह जी, प्रेमलता जी यहां पर Congress में आए हैं। इनके सुपुत्र तो कुछ दिन पहले ही हमारे बीच पहुंच गए और मैं समझता हूं कि Congress को इनके आने से जरूर बल मिलेगा, राष्ट्रीय स्तर पर बल मिलेगा, हरियाणा में बल मिलेगा। और मैं अपने आप को गौरवान्वित महसूस करता हूं कि एक ऐसा व्यक्ति जो जबान पर जो आता है वही दिल में रखता है, एक ऐसा आदमी जो ये मानता है कि व्यक्तिगत स्वार्थ के ऊपर ये पार्टी और राष्ट्र का हित होता है, उसको देखकर आज फिर चौधरी साहब Congress में आए। मैं दोबारा उनका यहां पर दिल की गहराइयों से स्वागत करता हूं। बहुत बहुत धन्यवाद।
हुड्डा जी, मैं चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी से आग्रह करूंगा कि वो अपने विचार रखें।
हरियाणा प्रदेश Congress कमेटी के अध्यक्ष चौधरी उदयभान जी और हमारे महामंत्री मुकुल वासनिक जी वासनिक जी, अभी अभी east and west home is the best ये पुरानी कहावत साबित करते हुए अपने घर वापसी में आए मेरे भाई चौधरी वीरेंद्र सिंह जी, मिसेस वीरेंद्र जी, रणदीप सुरजेवाला जी, शैलजा जी और हमारी बहन राजेंद्र कौर जी, खेड़ा साहब और हमारे सभी साथी जो यहाँ बैठे हैं, वह उपस्थित सभी सज्जनों व देवियों। देखिए, जब कोई व्यक्ति जाता है, बहुत दिन के बाद घर वापसी होती है तो सबको खुशी होती है, आने वाले को भी और जिस घर में आते हैं उनको भी। तो भाई आज चौधरी वीरेंद्र सिंह जी और सभी इनके साथ बहुत सारे साथी है, ये सब Congress में ज्वाइन किया है, उनका मैं स्वागत करता हूं। और जैसा मुकुल जी ने कहा कि आज समय ऐसा है, Congress को ज़रूरत है, देश को ज़रूरत है, संविधान बचाने के लिए, लोकतंत्र बचाने के लिए सब छत्तीस बरादरी होकर अपनी ताकत बढ़ाने की ज़रूरत है, जब ही हमारा संविधान बचेगा और लोकतंत्र बचेगा। तो आज सब आप आए हैं, बहुत बहुत आपका धन्यवाद और चौधरी वीरेंद्र सिंह जी का और इनके साथियों का बहुत बहुत स्वागत Congress में, इनको पूरा समर्थन मिलेगा। मेरे तो भाई हैं, बड़े भाई, और इससे सब जानते हो, तुम्हारे को मेरे कहने की ज़रूरत नहीं। तो बहुत खुशी है, भाई को तो खुशी होती है भाई के आने की, तो वो हमारे खुशी है। बहुत बहुत धन्यवाद।
मैं महासचिव प्रभारी कर्नाटका मेरे बड़े भाई श्री रणदीप सिंह सुरजेवाला जी के से आग्रह करूंगा कि वो आकर अपने विचार रखें।
आदर के योग्य भारतीय राष्ट्रीय Congress के सबसे वरिष्ठ महासचिव श्री मुकुल वासनिक जी, भारतीय राष्ट्रीय Congress की महासचिव कुमारी शैलजा जी, हरियाणा में विपक्ष के नेता पूर्व मुख्यमंत्री आदरणीय चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी, प्रदेश Congress कमेटी के अध्यक्ष आदरणीय उदय भान जी, मंच पर विराजमान बैकवर्ड क्लास अखिल भारतीय Congress कमेटी के ओबीसी सेल के चेयरपर्सन कैप्टन अजय यादव जी, पूर्व स्पीकर, पूर्व विपक्ष की नेता आदरणीय किरण चौधरी जी, हमारे सांसद भाई जिन्होंने अब इस्तीफा देकर भारतीय राष्ट्रीय Congress ज्वाइन की, विजेंद्र जी, पंजाब की पूर्व उप मुख्यमंत्री राजेंद्र कौर भट्टल जी, आदरणीय मंच और हजारों की संख्या में मौजूद पूरे हरियाणा से आए चुनिंदा सभी नेतागण, मैं आप सबका भारतीय राष्ट्रीय Congress के प्रांगण में, जैसा मुकुल वासनिक जी ने कहा, आदरणीय सोनिया गांधी जी की ओर से, आदरणीय खड़गे जी की ओर से और आदरणीय राहुल गांधी जी की ओर से आपका बहुत बहुत कोटि कोटि स्वागत करता हूं। आदरणीय चौधरी बीरेंद्र सिंह जी, आदरणीय श्रीमती प्रेमलता जी, हमारे भाई विजेंद्र जी और आप सब जो आज यहां आए हैं, मैं आप सबका भी हृदय की गहराइयों से कोटि कोटि धन्यवाद और स्वागत करता हूं। मेरे लिए मेरे लिए एक भावुक क्षण भी है, क्योंकि परिवार के एक बड़े, परिवार के एक बुजुर्ग जिनको देखकर राजनीति में एक एक कदम आगे बढ़ाया और जिनसे बहुत कुछ सीखा चौधरी बीरेंद्र सिंह जी से, किसी वजह से वो परिवार के सदस्य नहीं रहे, पर उसके बावजूद भी उनका स्नेह, उनका प्यार, उनका मार्गदर्शन लगातार साथ रहा और आज फिर वो परिवार के सदस्य हैं। मुझे लगता है कि इससे भावुक और इससे गौरवान्वित क्षण शायद व्यक्तिगत तौर से मेरे लिए नहीं हो सकता। आपका बहुत बहुत स्वागत। मैं केवल एक बात और कहूंगा, जैसा आदरणीय मुकुल जी कह रहे थे, स्वर्गीय राजीव गांधी जी के साथ, आदरणीय सोनिया गांधी जी के साथ और उससे पहले इंदिरा जी के साथ लंबे समय तक आपका जो राजनीतिक जीवन है वो हरियाणा में और देश में Congress जनों के लिए एक अनुसरण का विषय है। मुझे मालूम है कि एक युवा आयु में 1977 में जब Congress Party केवल दो सीट जीती थी, तो उस समय भी चौधरी बीरेंद्र सिंह जी ने Congress का परचम 1970 में लहराया था। तीन सीट जीती थी, पोसवाल जी भी थे। और आज फिर मुझे ये विश्वास है कि आपके आने से संसद के चुनाव में भी और विधानसभा के चुनाव में भी Congress मजबूत होगी।
मुझे अब भी याद आता है, मैं मेरी बात को पूरी करूं कि जब किसानों का संघर्ष चल रहा था तो चाहे आप भारतीय राष्ट्रीय Congress और किसान संगठनों का हिस्सा नहीं थे, पर चौधरी बीरेंद्र सिंह जी वो व्यक्ति हैं जिन्होंने ये साहस दिखाया कि अपनी स्वयं की उस समय की पार्टी की लाइन तोड़ के वो किसानों के साथ खड़े हो गए। जब हमारी पहलवान बेटियों के साथ अपमानित व्यवहार हो रहा था तो ये नौजवान सांसद विजेंद्र वहां बैठे, ये सब बातें छोड़कर पार्टी की लाइन तोड़कर एक बार फिर हरियाणा की बेटियों के साथ खड़े हो गए। ये व्यक्ति के चरित्र को दर्शाता है, ये व्यक्ति के आचरण को भी दर्शाता है, और शायद इसीलिए एक बार फिर ये जुड़ाव सुनिश्चित था। ये प्रभु ने लिख रखा था, ये गांव खेड़े ने लिख रखा था, और आज फिर ये जुड़ाव हुआ है। मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं व्यक्तिगत तौर से भी और भारतीय राष्ट्रीय Congress की ओर से भी। मुझे ये विश्वास है कि हरियाणा में अगली सरकार बनाने में ये निर्णय निर्णायक साबित होगा। आप सबका बहुत बहुत स्वागत। जय हिंद, जय Congress.
धन्यवाद रणदीप जी। मैं आग्रह करूंगा चौधरी वीरेंद्र जी से कि वो अपने दो शब्द आपके सामने रखें।
अरे मैं बो, मैंने जो बात कहनी है भूल जाऊंगा, तो अपने रहने दो ना। हाँ। आप सभी साथी जो यहाँ आए हैं, सिर्फ हरियाणा भर से नहीं बल्कि दिल्ली से भी हमारे साथी आए हैं, पश्चिमी उत्तर प्रदेश से भी आए हैं और राजस्थान से भी कुछ साथी हमारे आए हैं और पंजाब से भी। मैं सबसे पहले आपका धन्यवाद करता हूं और आपसे मैं ये समझता हूं कि आप भी मेरे जैसे मैं कर रहा हूं Congress में शामिल होने की प्रक्रिया में आप मेरे साथ हैं। जरा हाथ खड़े करके बताओ कि आप हमारे साथ हैं।
बिल्कुल साथ है साहब।
दूसरी बात कि जितने भी हमारे Congress के नेता भाई मुकुल वासनिक का और हमारा तो बहुत लंबा सफ़र रहा है और सिर्फ पार्टी में नहीं, सैर करने में भी हम, हाँ, हाँ। और जनरल सेक्रेटरी हमारे बहुत ही, जिन्होंने अभी बात कही, रणदीप जी, हमारी बहन शैलजा जी। अब मैं आपको ये बताऊं हमारी बहन क्यों है ये, ये अभी बैठी कह रही थी कि पालवा से भी आ रहे हैं आदमी, ये पालवा की बेटी है, आपको पता होगा। और हरियाणा Congress के विपक्ष में जो नेता हैं भाई भूपेंद्र सिंह जी, हरियाणा में विपक्ष के नेता ही नहीं बल्कि हमारे लगभग 10 साल तक हरियाणा के मुख्यमंत्री रहे और ये भी मेरे भाई हैं। उदय भान जी जो हमारी हरियाणा की Congress की यूनिट है उसके अध्यक्ष हैं। राजेंद्र कौर जी भट्टल, ये पंजाब की पूर्व मुख्यमंत्री हैं। और अगली ताली इस बात की बजानी है कि जड़े अपना हरियाणा पंजाब न्यारा न्यारा हुआ है वहीं से एमएलए बनती थी ये हमेशा, तो ये भी हमारी बहन है। और कैप्टन अजय सिंह जी, हमारी बहन किरण चौधरी जी, डॉक्टर साहब जो, अ, असलम नासिर हुसैन डॉक्टर, ये, अ, सचिव हैं और खड़गे जी के साथ जो अध्यक्ष हैं हमारे, उनके साथ काम करते हैं। और, आ, किरण जी का नाम हो गया ना, हाँ, किस पवन खेड़ा जी, पवन खेड़ा जी की वाक पटुता Congress के बहुत से छंटे हुए जो लोग हैं जिनको वाक पटुता में बीजेपी को हराने की क्षमता है। और इसके साथ साथ मेरी धर्मपत्नी भी हैं, हाँ, और मेरा बेटा भी है। मेरा बेटा, मेरी धर्मपत्नी, रणदीप मेरा भाई, मेरे मामा का छोरा, और भूपेंद्र सिंह हुड्डा मेरी बुआ का छोरा, हाँ, और हमारी बहन शैलजा, ये पालमा गांव हमारा गोती गांव है और यहीं से ये प्रभुवाला गई हैं इनके बुजुर्ग। और जैसे मैंने बताया कि पूरा कुणबा, और अगर बीजेपी को कोई कटाक्ष करना पड़ेगा कल तो ये कहेंगे परिवारवाद, हाँ, यानी उसका परिवारवाद तो ये कि 140 करोड़ भी मेरा परिवारवाद। और हमने भाई बहन हैं हम, हमने हरियाणा की राजनीति में लोगों का साथ दिया है, लोगों ने हमारा साथ दिया है, इसलिए हम यहां बैठे हैं, कोई खैरात में नहीं। और आपने 10 साल में हरियाणा में ये किया कि कोई बनाया ही नहीं अपना। अब जब नहीं बनाया अपना, आज आप मेरे से पूछोगे कि वीरेंद्र सिंह Congress में क्यों? मैं दो बात आपको कहूंगा। एक तो ये कि बहुत से साथियों ने इश्तेहार भी लगाए हुए मेरे गाड़ियों पे कि घर वापसी। मैं ये कहता हूं घर वापसी के साथ साथ, घर वापसी तो अलग चीज है, विचारधारा की वापसी है, ये विचारधारा की वापसी। और मैं इसलिए ये बात कह रहा हूं कि मैंने मान्यताओं को निभाया है। जिस दिन पहले दिन मेरा मन बना के मैं Congress Party में जाके अपनी बात कहूं, तो मेरे को जयराम रमेश जी से मेरा संपर्क पहले, पहली बार हुआ। और जयराम रमेश जी से जब मैंने अपना जिक्र किया तो उनके शब्द थे ये जो मैं दोहराना चाहता हूं और जिसकी जरूरत है इस देश की पॉलिटिक्स में, इस देश के प्रजातंत्र में। जयराम रमेश जी कह रहे थे कि आप बेशक विपक्ष में रहे हैं, मतलब Congress के विपक्ष में, लेकिन आपकी प्रेजेंस, आपकी उपस्थिति भारतीय जनता पार्टी में एक ग्रेशियस बात थी। आपने कोई छोटी बात किसी नेता के बारे में और किसी पार्टी के बारे में नहीं कही। और आज भी मैं ये बात कहता हूं कि इस देश के जो प्रजातंत्र से जुड़े हुए लोग हैं, जो अपने आप को नेता और बड़े नेता की संज्ञा देते हैं, उनको भी व्यवहारिक रूप से कुछ मान्यताएं हैं, कुछ गरिमा है, उसको निभाना चाहिए।
और अगर हम इन मान्यताओं को निभाएंगे तो हमारा देश मजबूत होगा। तो इसलिए मैं, मैं एक ये बात कही कि मैं घर वापसी तो है ही, लेकिन विचारधारा की वापसी है। और विचारधारा की वापसी इसलिए, मैं कल मेरी धर्मपत्नी से कह रहा था, मैं कहा ये एक जो हमारा राष्ट्रीय गान है जन मन गण, मैंने कहा इसका मतलब समझा, ये हिंदी में थोड़ी सी मेरे से ज्यादा तेज है, हाँ, और उसके आगे है अधिनायक, जन मन गण अधिनायक। इसका मतलब ये कि आजादी के बाद इस देश के कर्णधार, इस देश पे राज करने वाले राजनीतिक दल या राजनीतिक नेता नहीं, बल्कि जनता है, प्रजा है इस देश पे राज करने वाली। ये रिपब्लिक है। रिपब्लिक को हिंदी में क्या बोलेंगे? हाँ, ये गणतंत्र है। और गणतंत्र में लोग ही, जिसको डिक्टेटर बोलते हैं, अगर कोई गाने की शब्दों को देखे तो इस देश के सबसे बड़े जो डिक्टेटर की जिसको हम संज्ञा देते हैं, वो इस देश के नागरिक हैं, इस देश के गणतंत्र के लोग हैं। और इन्हीं आधार पे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने इस संविधान की रचना की थी। और संविधान और गणतंत्र, पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी, ये अगर बचानी है तो देश को उठना पड़ेगा, देश के साधारण से साधारण आदमी को उठना पड़ेगा। मैं सिर्फ वोट की बात नहीं कहता, मैं वो बात कह रहा हूं जिससे ये देश लड़ना चाहता है, अपने गणतंत्र को बचाने के लिए, अपने संविधान को बचाने के लिए, अपनी मर्यादित राजनीति को बचाने के लिए। अगर ये चाहते हैं तो इस किस्म की संरचना करनी पड़ेगी। बहुत से लोग बड़ी-बड़ी बात करते हैं। आप कहोगे कि आप भी 10 साल भारतीय जनता पार्टी में रहे। मैं आपको सिर्फ इतना कहना चाहता हूं, जिस दिन मैं Congress से विदा लेके गया, मैं श्रीमती सोनिया गांधी से मिल के गया था। मेरा मैं उनसे क्षमा याचना करके गया था कि किसी कारणवश मुझे भारतीय जनता पार्टी में जाना पड़ रहा है। और जिस दिन इस देश के प्रधानमंत्री आदरणीय मोदी जी ने मुझे अपनी कैबिनेट में लिया, उससे पांच घंटे पहले मुझे बुला के कहने लगे कि बीरेंद्र सिंह जी, आपका राजनीतिक सफर, मैंने कहा जी राजनीतिक सफर तो बहुत लंबा हो गया, बयालीस साल Congress में रहा हूं, और मैं आपको सिर्फ इतना बताना चाहता हूं कि मैं उन राजनेताओं या उन राजनीतिज्ञों में नहीं हूं जो एक पार्टी छोड़ के दूसरी पार्टी में आके अपनी पैंठ जमाने के लिए दूसरी जिस पार्टी को छोड़ के आए उसके बारे में, उसके नेताओं के बारे में अपशब्दों का इस्तेमाल करें। मैं आपको भी ये कहना चाहता हूं कि मैं श्रीमती सोनिया गांधी से मिलके आया हूं और जितना विश्वास और जितना आशीर्वाद राजीव गांधी जी ने और उसके बाद श्रीमती सोनिया गांधी ने मुझे दिया है, मेरे राजनीतिक जीवन में और दूसरा आदमी हो नहीं सकता।
चौधरी वीरेंद्र सिंह।
और इसलिए मैं आज भी ये बात कह रहा हूं कि मेरी Congress में वापसी, लेकिन मैं जिस पार्टी में दस साल रहा हूं उसके लिए भी कभी घटिया बात नहीं करूंगा। इस राजनीति को बंद करना चाहिए इस देश में। जो घटिया बात करते हैं, जिनकी सोच इस बात से है कि हम अपने ऊपर वाले को खुश कैसे करें। मैंने ऊपर वालों को नाराज करके राजनीति की है, हाँ, और मैं ये देखता था कि मेरे को क्यों नहीं निकाल देते जल्दी। हाँ, जब मैं किसान के साथ खड़ा था, किसान भाई मेरे को आके, किसान यूनियन के संयुक्त किसान मोर्चा के भी कुछ साथी मेरे को आके बोलते थे कि भाई सरकार ने बात करनी बंद कर दी, वीरेंद्र सिंह आप हमारी बात सुनते हो, कम से कम इनसे बात कर लो, कुछ निपटारा हो जाए। निपटारे की मैंने कोशिश की और आखिर में ये बात आई, किसान यूनियन के भाइयों ने कहा कि कम से कम इतना तो करो, जिसके बारे में भूपेंद्र सिंह हुड्डा भी हमेशा बात करते हैं। मैं उससे, मैंने कहा बताओ, तो एमएसपी की बात जब हुई तो सरकार ने कहा नहीं। उसके बाद मैंने कहा और कुछ बताओ, तो उन हमारे जो किसान भाई आए थे आंदोलन में जो शामिल थे, उन्होंने कहा भाई इतना तो करा दो कि चाहे बाहर बेचो चाहे भीतर बेचो, एक, एक बेंचमार्क जिसको बोलते हैं वो स्थापित कर दो, उससे कम हमारी जिनस नहीं बिकनी चाहिए, फिर हम बाहर भी बेच लेंगे अंदर भी बेच लेंगे। मैं आपको ईमानदारी से बताता हूं, यही है जिसको मैं कहता हूं कि हमारी सोच, भारतीय जनता पार्टी की सोच और Congress की सोच में अंतर। जब मैंने ये सुझाव रखा किसान का कि वो ये कह रहा है कि बेंच मार्क तो बता दो कि इससे कम कोई नहीं खरीदेगा, चाहे बाहर हो चाहे भीतर हो। जो पांच लोग वहां बैठे थे कूद के पड़े, कूद के। हाँ, मैंने कहा क्यों कूदे? उनके मुंह से निकल गया, अरे चौधरी, हम खरीदने के लिए जिस भाव से हम खरीदेंगे उससे खरीदेंगे, हम कोई न्यू नहीं करते। मैं मखा भाई बेड़ा गर्क है जिसने, हाँ ये कोई इंसाफ नहीं है। और आज भी मैं इस बात को कहता हूं कि हमारे इकोनॉमिक रिफॉर्म्स हुए नरसिम्हा राव जी के समय से लेकर तैंतीस साल चौंतीस साल हो गए, क्या मिला है किसान को? क्या मिला है गरीब कमेरे वर्ग को? आज मैं Congress के मंच से यह बात कहता हूं कि इस देश की सत्तर प्रतिशत आबादी जो अपना खून पसीना बहा के मेहनत करके कमाती है, चाहे वो किसान के खेत में और चाहे वो हमारा कमेरा वर्ग हो, उसको इंसाफ नहीं मिला। और, और उस इंसाफ के लिए हमारा जो घोषणा पत्र आया, आज तो मेरा भी हो गया, कल तक तो नहीं था ना, हाँ, हाँ। जो हमारा घोषणा पत्र आया है उसके अंदर एक एक बिंदु मैंने देखा है, और उस बिंदु पे कई बार तो घोषणा पत्र आते हैं, बिंदु अटके के अटके रह जाते हैं, लेकिन अब की बार जिसने बिंदु बनाए हैं उन बिंदुओं पे राहुल गांधी जी की मोहर है, उनकी मोहर है। और मैं ये भी मानता हूं कि नौजवान आदमी ही क्रांति ला सकते हैं। और उन्होंने कह दिया कि एमएसपी का कानून बढ़ाएंगे। मेरा उनसे थोड़ा बहुत सूत बैठा तो मैं उन्हें कहूंगा जी इतना बता दो कि किसान बाजा बाजा फिर उन्होंने कहा भाई मेरी गोद गर्म हुई है, ये भी ठीक देता। यही बात कमेरे वर्ग के लिए। तो ये, ये जो वास्तविकता है, इससे भारतीय जनता पार्टी तो कोसों दूर है। और कोसों दूर इसलिए है कि उनका किसान प्रेम, उनका गरीब प्रेम मैंने बहुत नजदीक से देखा है। इसलिए कह सकता हूं मैं, प्रेम नाम की चीज नहीं है। ये जो सिनेमे देखो ना, इसमें जब रोए है ना, ये चाहे औरत रोए चाहे आदमी रोए, तो ऊं तो रोड़ा क्या होगा, फोटो खिंचवानी है। एक, एक कोई वो आती है दवाई, ग्लिसरीन, वो ला दे और फिर तो इनका तो ग्लिसरीन ला ला कर रोए ये गरीब के लिए और दूसरों के लिए। इनसे उम्मीद मत रखो। और मैं आपसे दावे से कहता हूं कि इस देश में करवट बदल रहा है मतदाता। बावन साल हो गए इस धंधे में, अच्छा ज्योतिषी बन सकता हूं मैं। हाँ, राजनीति का ये जो ये बदलाव है, ये राजनीतिक दल या राजनीतिक नेताओं की वजह से नहीं, ये इनके कुकर्मों की वजह से, इनकी गलत नीतियों की वजह से। और बदलेगा, और जब भी पलटा लगेगा, इस देश का मतदाता, इस देश का युवा, इस देश की हमारी बहनें ये लगाएंगी पलटा, और पलटा लगने को तैयार है। डेढ़ महीने से मैं भी देख रहा हूं। और पलटा जब लगेगा, राहुल गांधी जी की बात करते हैं, मेरा बेटा जो एमपी है, ये इनके साथ एक कमेटी में एक दिन कहने लगा ये अक डैडी, मैं हाँ भाई बता, ये राहुल गांधी, गांधी परिवार की जो शख्सियत है, जो उसका करिश्मा है, ये आसाम में जाओ जब भी लाखों लोग, उड़ीसा में जाओ जब भी लाखों लोग, और हरियाणा पंजाब में आवे तो खेत में भी होए, ट्रैक्टर ट्रॉली पे भी होए, ट्रक में भी होए, राजस्थान में जाओ तो औरतें और आदमियों की। ये क्यों? ये इसलिए, मैं इसलिए बताता हूं कि आप समझो, पंडित जवाहरलाल नेहरू के बारे में जिस तरह बात करती है भारतीय जनता पार्टी, बड़ी-बड़ी बात करती है। मैं आपको एक किस्सा सुनाता हूं, फिर देख लेना कि पंडित जी से बड़ा कोई आदमी इस देश में हुआ या नहीं। अहमदाबाद से चुनाव लड़ते थे इंदुलाल याग्निक, वो हमेशा इंडिपेंडेंट निर्दलीय चुनाव लड़ते थे और हमेशा जीत के आते थे। बावन में जीते, सत्तावन में जीते, बासठ का जो चुनाव था उसमें Congress के जो कैंडिडेट थे वो पंडित जी का किसी ना किसी तरह प्रोग्राम बना लिया रैली का वहां। और जब वो अपना भाषण कर रहे थे तो उन्होंने स्टेज पे बैठे लोगों से पूछा, अहमदाबाद से अब कौन लड़ रहे हैं? तो स्टेज पे बैठे लोगों ने कहा जी इंदुलाल याग्निक। देखिए महानता, राजनीति इन मूल्यों की होती है। पंडित जी ने उसी समय अपना भाषण बंद किया और कहा कि इंदुलाल याग्निक से अच्छा कोई आदमी नहीं हो सकता, सब इसको वोट देना, मुझे मेरी पार्टी की जरूरत नहीं। और यहां बड़ी-बड़ी बात करते हैं।
मैं, मेरे हरियाणा के सारे नेता बैठे हैं, बहन जी आप भी सुनो, हुड्डा जी, अध्यक्ष जी, रणदीप जी कहाँ गए वो अपने कैप्टन साहब, हाँ कैप्टन साहब और किरण जी, ये बात तो आज लंबी हो जाएगी। मेरे को 10 दिन में 15 दिन में एक टाइम दे दो, 2-3 लाख लोग इकट्ठे करेंगे हम, करोगे ना? हाँ, उसे दिन इनका बोरिया बिस्तर बंद ना हो जाए तो मन ने पकड़ लियो। धन्यवाद।
धन्यवाद चौधरी साहब। आप कार्यक्रम का समाप्ति करते हैं। आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद। इतनी धूप में आप लोग इतनी देर तक खड़े रहे, बैठे रहे, जूझते रहे, लेकिन अभी तीन महीने धूप में ही रहना है और संघर्ष करना है, Congress को जिताना है। एक बार Congress का नारा लगा दीजिए, फिर जाइए। Congress Party जिंदाबाद। धन्यवाद।
हेलो, हाँ, हेलो, ये एक फ़ोन खो गया है।